दोस्तों, आज के vidwo में हम फाइव एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने का और उस लोन अमाउंट को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने तक का complete process आपको बताएंगे। दोस्तों, फाइव एप्लीकेशन एक RBI registered NBFC approve application है और यहाँ पर आप आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर भी लोन ले सकते हो। और अगर आपको बड़ी अमाउंट की लोन चाहिए तो आपको यहाँ पर सिर्फ बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा। आप यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट अपलोड करके पूरे पाँच लाख रुपये तक की लोन ले सकते हो। हालांकि पहले दोस्तों फाइव एप्लीकेशन में सिर्फ सैलरीड लोग ही लोन ले सकते थे, लेकिन यहाँ पर अभी एक अपडेट आया है। अब यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में भी आप लोन ले सकते हो सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर। हाँ, हालांकि यहाँ पर आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर लोन लेना जाओगे तो वहाँ पर आपको लोन अमाउंट कम मिलेगी, लेकिन उस लोन अमाउंट का आप यूज़ करके टाइम पर रिपेमेंट करते जाओगे तो आपकी लोन अमाउंट इंक्रीज भी होती जाएगी। तो अगर आप भी फाइव एप्लीकेशन से लोन लेने के सोच रहे हो तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देख लो। ये वीडियो देखने के बाद आपको किसी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको ये video pasand aaye तो एक like जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम आ गए हैं प्ले स्टोर पर और आज हम बात करेंगे एफ फाइव एप्लीकेशन के बारे में। एक RBI registered NBFC approve application है और बहुत ही जानी मानी और ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। इसका नाम आपने ज़रूर सुना होगा। इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 4.4 की रेटिंग है और 10 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। अब दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम इस एप्लीकेशन की थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर हम आपको लाइव प्रूफ लोन अप्लाई करने का प्रोसेस भी बताएंगे। तो यहाँ पर हम इसकी डिटेल में देखें तो एक इंस्टेंट लोन प्रोवाइड करती है। अब यहाँ पर दोस्तों लोन की बात करें तो एक कंपनी पाँच हज़ार रुपये से लेके पूरे पाँच लाख रुपये तक की लोन प्रोवाइड करती है मात्र दो मिनट के अंदर। तीन महीने से लेकर छत्तीस महीने का टेन्योर मिलता है। हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस रहता है, मिनिमम पेपर वर्क रहेगा, कोई भी कोलेस्ट्रॉल रिक्वायरमेंट नहीं है और कोई भी फ्री क्लोजर चार्ज नहीं है। अब यहाँ पर इस एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है कि एप्लीकेशन ने अभी तक अठारह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का अमाउंट डिस्पर्स कर दिया है, 5.7 मिलियन लोन डिस्पर्स किया है और 21 लाख से भी ज़्यादा इसके हैप्पी कस्टमर है। ये इसका एप्लीकेशन के बारे में इन्होंने बताया हुआ है, नीचे एग्जाम्पल वगैरह दिया हुआ है, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हो। अब यहाँ पर दोस्तों नीचे आएंगे तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बताया गया है, जिसमें बताया गया है कि आप एक सैलरीड इंडिविजुअल होने चाहिए, आपकी उम्र इक्कीस ईयर होनी चाहिए और आपकी मिनिमम सैलरी पंद्रह हज़ार रुपया होनी चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर सैलरीड इंडिविजुअल तो बताया हुआ है, लेकिन सिर्फ सैलरीड इंडिविजुअल को यहाँ पर लोन नहीं मिलती, सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में भी यहाँ पर लोन मिलती है। यहाँ पर किसी किसी केस में आपको बैंक स्टेटमेंट देने की जरूरत पड़ेगी और किसी किसी केस में आपको विदाउट बैंक स्टेटमेंट भी लोन मिल जाएगी। यहाँ पर आप डॉक्यूमेंटेशन में देखोगे तो यहाँ पर पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक स्टेटमेंट मेंशन किया हुआ है, लेकिन हर एक केस में बैंक स्टेटमेंट की जरूरत नहीं पड़ती। हाँ, अगर आप बड़े अमाउंट के लोन लेना जाओगे तो वहाँ पर आपको इनकम वेरीफाई करना होगा, जिसमें आपको बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा। लेकिन अगर आपको छोटी अमाउंट की लोन मिलती है तो वहाँ पर आप विदाउट इनकम प्रूफ सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर ही लोन ले सकते हो, ठीक है। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर आएंगे तो इसका एन पार्टनर बताया हुआ है। यहाँ पर इसके साथ टोटल नौ एनबीएफसी जुड़ी हुई है, जिनके थ्रू यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत बड़ी बड़ी एनबीएफसी इनके साथ जुड़ी हुई है और नीचे इसका कॉन्टैक्ट सपोर्ट भी दिया हुआ है। अगर इस एप्लीकेशन में कोई क्वेरी आए तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो ये थी दोस्तों इसकी जानकारी। तो चले दोस्तों अब हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करके यहाँ पर लोन अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस आपको समझा देते हैं। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर इस एप्लीकेशन का कुछ इंस्ट्रक्शन बताया हुआ है जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। तो यहाँ पर साइड में स्क्रॉल करते करते जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट करने के बाद हमसे यहाँ पर मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, तो यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर ऑटो में ही एंटर हो जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई ओटीपी, तो सिंपली हमें उस पर क्लिक करना है। ओटीपी वेरीफाई हो जाने के बाद यहाँ पर हमसे परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आप इस परमिशन को देखना चाहो या पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। अदरवाइज यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा I agree, उस पर क्लिक करके सारी परमिशन को अलाउ कर देंगे। उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी एक ईमेल आईडी वेरीफाई करनी होगी, तो ईमेल आईडी वेरीफाई करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन है कंटिन्यू विथ गूगल, सिंपली हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा हमारे डिवाइस में जितनी भी हमारी ईमेल आईडी होगी वो वाले सेक्शन पर। इनमें से जो भी ईमेल आईडी हम इस एप्लीकेशन के साथ लिंक करना चाहते हैं उसे यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेंगे। ईमेल आईडी सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर हमें अपना अकाउंट सेटअप करना है, तो नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेटअप अकाउंट, सिंपली हमें उस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर एक पॉपअप विंडो आएगा, तो ऐसा आपके केस में भी पॉपअप विंडो आए तो यहाँ पर आपको ओके गेट it पर क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब सबसे पहले यहाँ पर हमारा नाम पूछा जाएगा, तो हमें यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो हमसे यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ पूछी जाएगी, तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा select date of birth, simply उस पर क्लिक करके यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद अगले पेज में हमसे यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट टाइप पूछा जाएगा, तो यहाँ पर है salaried, self employ, doctor, student या अदर। इनमें से किसी भी केस में आप यहाँ से लोन अप्लाई कर सकते हो। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इन्होंने जो बताया है कि सिर्फ सैलरीड लोगों को ही लोन प्रोवाइड करती है, तो यहाँ पर हम सैलरीड पर्सन सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है। अब यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर ऑलरेडी इस एप्लीकेशन में ऐड है, क्योंकि मैं एक बार यहाँ पर लोन अप्लाई करने के लिए सारी डिटेल फिल कर चुका हूँ, तो मेरी कुछ कुछ डिटेल यहाँ पर ऑलरेडी है, जैसे कि selfie, PAN card, Aadhaar card वगैरह इसके पास है ऑलरेडी मेरा। तो यहाँ पर हमें कंफर्मेशन के लिए बोलेगा कि क्या यही पैन कार्ड आपका है, तो हमारा यही पैन कार्ड है, तो यहाँ पर हम इसे कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें यहाँ पर बताया गया है कि your account is ready now, यानी कि हमारा अकाउंट यहाँ पर रेडी हो चुका है। अब नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कंप्लीट प्रोफाइल, यानी कि हमारी प्रोफाइल यहाँ पर कंप्लीट करनी है, तो यहाँ पर हम सिंपली उस पर क्लिक करेंगे। अदरवाइज नीचे एक ऑप्शन मिलेगा I do is later, यानी कि हम कुछ देर बाद भी हमारी प्रोफाइल कंप्लीट कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर I do later पर क्लिक करेंगे तो हम पहुँच जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज में। अब ऊपर यहाँ पर हमारा नाम शो कर रहा है, यहाँ पर बताया गया है कि fibe एप्लीकेशन से आप पाँच लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो, जिसमें यहाँ पर हमारी पर्सनल डिटेल कंप्लीट हो चुकी है ऑलमोस्ट। और आगे हमें अभी दो स्टेप कंप्लीट करने हैं, जिसमें हमें कितनी लोन अमाउंट मिलेगी वो पता चलेगा और लास्ट में हमें केवाईसी करना है। अब यहाँ से लोन अप्लाई करने के लिए एक ऑप्शन मिलेगा कंप्लीट एप्लीकेशन, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हम फिर से वही पेज पर आ जाएंगे जहाँ से हम छोड़ के गए थे। अब यहाँ पर सबसे पहले हमें रिलेशनशिप स्टेटस देना है कि हम सिंगल है या मैरिड है। उसके बाद अगले पेज में हमारी मंथली इनकम एंटर करनी है, जो भी मंथली इनकम हो यहाँ पर हमें एंटर कर देनी है। उसके बाद यहाँ पर इसे कंफर्म कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमने सैलरी सिलेक्ट किया तो हमारा वर्क डिटेल यहाँ पर एंटर करनी है कि हमारा कंपनी का नाम क्या है, हमारा कंपनी का address, locality area, pin code और सिटी यहाँ पर हमें एंटर करनी है। उसके बाद सिंपली सेव एम्प्लॉय डिटेल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें हमारा एड्रेस देना है कि हम कहाँ पर रहते हैं, जिसमें यहाँ पर हमारा कंप्लीट एड्रेस देना है, यहाँ पर हमारा हाउस नंबर या डोर नंबर, यहाँ पर हमारा locality area, pin code number, city, ये सारा कुछ देने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा save current resident address, simply हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी सारी डिटेल्स वेरीफाई होगी, तो यहाँ पर हमारे सामने हमने यहाँ पर जो भी सारी डिटेल दी थी वो सारी आ जाएगी, उसे हमें एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड प्रोसीड, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमारा एड्रेस वेरिफिकेशन के लिए आएगा। जैसे हमें कंफर्म करना है कि क्या यही एड्रेस आपका है, तो यहाँ पर हमें टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट पर्सनल डिटेल, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा, हमारी डिटेल सारी सबमिट हो चुकी है। अब हमारी सारी डिटेल वेरीफाई होगी और हमें तुरंत ही पता चल जाएगा कि हम यहाँ पर कितनी लोन लेने के लिए एलिजिबल है। ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ी देर वेट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो हमें एक लोन अमाउंट यहाँ पर दोस्तों मिल चुकी है। आप यहाँ पर देख सकते हो हम यहाँ पर दस हजार रुपये के लोन के लिए एलिजिबल है। अब दोस्तों ये लोन हमें सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर मिली है। अगर हम इस लोन अमाउंट को बढ़ाना चाहते हैं तो हमें यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट देना होगा। अगर हम यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर देते हैं तो हमारी ये लोन अमाउंट इंक्रीज हो जाएगी। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें इस लोन को लेने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गेट कैश now, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हम पहुंच जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज में। आप यहाँ पर अब देख सकते हो हमारी पर्सनल डिटेल कंप्लीट हो चुकी है, हमें एक लोन अमाउंट भी मिल चुकी है। अब हमें यहाँ पर लास्ट स्टेप कंप्लीट करना है जो है केवाईसी। अब केवाईसी करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कंप्लीट your KYC, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर फिर से हमें कंप्लीट केवाईसी पर क्लिक करना है तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें अब केवाईसी करनी है। तो अब केवाईसी में हमें आधार कार्ड की डिटेल देनी है। अब आधार कार्ड हमें यहाँ पर वेरीफाई करना है तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, तीनों में से कोई भी ऑप्शन से हम अपना आधार कार्ड वेरीफाई करवा सकते हैं। हम चाहे तो डिजी लॉकर से भी करवा सकते हैं, ओटीपी से भी करवा सकते हैं और मैन्युअली आधार कार्ड का back and front photo upload करके भी यहाँ पर हम आधार कार्ड वेरीफाई करवा सकते हैं। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमारे आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो हम सेकंड वाला ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों हमारा आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। यहाँ पर हमें एक कैप्चा कोड शो करेगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है। टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करके रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है और वेरीफाई पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर हम वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा कि your Aadhaar was successfully verify. तो अब हमारा यहाँ पर आधार कार्ड वेरीफाई हो चुका है। अब नीचे दोस्तों यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें एक है वीडियो केवाईसी का ऑप्शन और एक है पैन कार्ड का ऑप्शन। हम चाहे तो यहाँ पर वीडियो केवाईसी के थ्रू भी हम अगला स्टेप कंप्लीट कर सकते हैं।
अदरवाइज यहाँ पर हमें पैन कार्ड का फोटो अपलोड करना होगा। तो हम यहाँ पर नीचे वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, upload photo of PAN card. तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें यहाँ पर दोस्तों हमें एक पैन कार्ड का फोटो अपलोड कर देना है। फोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा क्लिक फोटो, सिंपली हमें उस पर क्लिक करके हमारे गैलरी से हमारा पैन कार्ड का फोटो चूज करना है और यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद अगले पेज में दोस्तों यहाँ पर हमसे बैंक डिटेल पूछी जाएगी। जिस बैंक अकाउंट में हम लोन लेना चाहते हैं वो बैंक डिटेल यहाँ पर हमें एंटर करनी है। बैंक डिटेल में यहाँ पर सबसे पहले बैंक नाम एंटर करना है, बैंक अकाउंट नंबर, कंफर्मेशन के लिए दोबारा से वही बैंक अकाउंट नंबर और यहाँ पर आईएफएससी कोड एंटर करना है। उसके बाद सेव बैंक डिटेल पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे बैंक अकाउंट में एक रुपया भेजा जाएगा हमारे बैंक डिटेल वेरीफाई करने के लिए। एक रुपया आते ही यहाँ पर हमारे बैंक डिटेल वेरीफाई हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर आप देखोगे तो केवाईसी डॉक्यूमेंट भी हमारा सक्सेसफुली प्रोवाइड हो जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटअप ऑटो डेबिट, यानी कि अब हमें यहाँ पर ऑटो पे सेटअप करना होगा, जैसे कि हर मंथ की ईएमआई ऑटोमेटिक से हमारे बैंक अकाउंट से कट जाए। तो हम यहाँ पर सेटअप ऑटो पे पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर फिर से सेटअप ऑनलाइन पर क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर दो ऑप्शन पूछे जाएंगे कि हम ऑटो पे सेटअप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं या नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग चूज करेंगे। जैसे नेट बैंकिंग चूज करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर हमें नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है और यहाँ पर हमें नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो हमारे बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी से हमारा नेट बैंकिंग वेरीफाई करना है और हमारा ऑटो पे सेटअप यहाँ पर कंप्लीट करवा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑटो पे सेटअप कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर दोस्तों ऑल स्टेप डन हो जाएगा। अब यहाँ पर बताया गया है कि आप इस एप्लीकेशन को रेफर करना चाहो तो कर सकते हो। यहाँ पर हर रेफर का तीन सौ रुपया मिलेगा। तो हमें रेफर करना है तो हम यहाँ पर रेफर नाउ पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज इस पेज को यहाँ से कट कर देंगे। तो हम यहाँ पर इस पेज को कट कर देते हैं। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमारी लोन अमाउंट आ चुकी है। अब हम चाहे तो इस लोन को हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। हमारा ऑल स्टेप यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हमारी लोन है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अवेल इंस्टेंट कैश, सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर भी हमारी लोन शो कर रही है। अब नीचे एक ऑप्शन मिलेगा चूज परफेक्ट टेन्योर, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हमारी लोन अमाउंट रहेगी, यहाँ पर हमारा ईएमआई रहेगा, कितना इंटरेस्ट लगाया गया है, कितना चार्ज यहाँ पर इस लोन पर लगाया गया है, वो सारा कुछ यहाँ पर शो कर रहा है। अब यहाँ पर दोस्तों मुझे दस हज़ार रुपये की लोन मिली है, उसमें से हम मिनिमम पाँच हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये की लोन में से कोई भी लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा fees and charge, loan tenure वगैरह सारा कुछ रहेगा, वो हमें एक बार कंफर्म कर लेना है। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा continue to loan confirmation, simple हमें उस पर क्लिक करना है। तो ये लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने के लिए चली जाएगी। बस इतना सा काम करना है दोस्तों यहाँ पर फाइव एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने के लिए। यहाँ पर अभी मुझे दोस्तों लोन की ज़रूरत नहीं है तो मैं लास्ट स्टेप आपको कंप्लीट करके नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैं बहुत सारे लोन एप्लीकेशन से लोन ले चुका हूँ तो मेरा सिबिल स्कोर बहुत ही डाउन हो चुका है। तो अब मैं दोस्तों कोई और लोन नहीं लेना चाहता, तो अभी मैं इस लोन अमाउंट को हमारे बैंक अकाउंट में अभी ट्रांसफर नहीं करूँगा। अभी यहाँ पर दोस्तों सिर्फ लास्ट स्टेप है। अब यहाँ पर जैसे ही मैं कंटिन्यू टू कंफर्मेशन पर क्लिक करूंगा तो हमारी लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होने के लिए चली जाएगी और विद इन एक या दो घंटे के अंदर हमारी लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में पहुंच जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको सारा प्रोसेस बता दिया है कि आप फाइव एप्लीकेशन से लोन कैसे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों मुझे छोटे अमाउंट की लोन मिली है, लेकिन ये लोन अमाउंट हमें सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर मिली है। आप भी अगर यहाँ से लोन लेना चाहो तो इस तरीके से ले सकते हो।
और अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट है, आप चाहे सैलरीड हो या सेल्फ एम्प्लॉय, अगर आपके बैंक में रेगुलर कोई ना कोई अमाउंट आती है तो यहाँ पर आप अपनी बैंक स्टेटमेंट अपलोड करके बड़ी अमाउंट की भी लोन ले सकते हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसे ही धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।